अभी में आपको जो कहानी सुनाने जा रहा हूँ उस कहानी को सुनने के बाद में आपको ऐसा लगीगा कि मुझे अभी कुछ एक्सल लेना है मेरे टाइम की वैलियो ये है और मुझे अभी इस टाइम को बचाना है और कुछ बड़ा खड़ना है ये कहानी आपको जिन्दगी भर याद रहने वाली है क्योंकि कहानी हम कभे नहीं बूलते हैं कहानी हमें जिन्दगी भर याद रहती है हमको लेसन पढ़ते हैं कुछ सिखते हैं वो हम भूल सकते हैं लेकिन कहानी हमें जिन्दगी भर याद रहती है ये खानी है एक kingdom की एक ऐसे राज़े की जहाँ पर हर 5 साल में एक राज़े को change किया जाता है तो जब भी राज़े के 5 साल complete हो जाते है उसको भीज़ दिया जाता है एक ऐसे jungle के अंदर जहाँ पर खाने के लिए कुछ नहीं होता है जहाँ पर जानवर खा लेते हैं उसके बाद में जब एक राज़ा के 5 साल complete होने ही वाले होते है उस राज़ा को नए कबड़े पेनाया गया उसको हाथी पे बेटाया गया और उसके बाद में उसको goodby कैने के लिए उसको boat पे बेटा दिया जहाज पे बेटा दिया तो उनको पता बता कि हमारे राज़ें में एक बंदा ऐसा है जो बहुत होसियार इसान है और उसको राज़ा बना देना चाहिए तो जैसे गाओं के सारे लोग जाते हैं उस इंसान के पास में और request करते हैं कि क्या आप हमारे राज़ा बनोगे तो वो बंदा मना बोल देता है क्योंकि उसको सारी बाते बते जाते हैं कि हर 5 साल के बाद यानि कि जब आपके 5 साल कंप्रीट होगे तो आपको 5 साल के बाद में आपको ऐसी जगा पर फेज दिया जाएगा जहां पर जानो और ही खालेगे जहां पर जीवन नहीं है तो उसके बाद में उस जगा के काफी लोगों ने बहुत बारी बोला कि प्लीज आप हमारे जगा के राजा बन जाओ आप बहुत होस yapt रहो बहुत चालाक हो आप बहुत अच्छे तरह से इस जगा को चलाओगे आप बहुत अच्छे तरीके से सबका ध्यान रहोगी सबकी रिक्वेस्ट करने के बाद में उस इंसान ने बोल दिया हाँ कि मैं आपकी जगह के राजा बनने के लिए भी तयार हूँ और मैं इस बात को भी एगरी करता हूँ कि 5 साल के बाद में ऐसी जगह बेज दिया जाओगा जहाँ पर कोई जीवन नी है ऐसी जगह पर बेज दिया जाओगा तो जैसे ही वो इंसान राजा बन जाता है तीन दिन के बाद में वो राजा अपने जगह के लोगों को बोलता है कि वो कौन सी जगह है जहाँ पर आप हर बार 5 साल कंपलीट होने के बाद में उस राजा को बेज देते हो उस जंगल के अंदर वो राजा जाता है अपने लोगों के साथ में उस जंगल के अंदर विजिट करता है देखता है कि वो कौन सी जगह है विजिट करके देखता है कि वहाँ में बहुत राजाओं की बाडिस पड़ी है, बहुत राजाओं की लासे पड़ी है, वो इतना जादा घना जंगल है, वहाँ पर देखता है कि बहुत अलगला तरह के जानवर है, उसके बाद में राजा का चलता है दिमाग, उस जिगह को द बाद में राजा खेलता है अपना खेल वो अपना दिमाग चलाता है राजा ने पहले ही साल में उस जंगल के सारे ट्रेस कटवा दिये गना जंगल जिसकी वज़े से लग रहा था वो सारे चीज़े हटवा दिये और वहां के जितने जानवर थे जो जानवर मारने वाले थे उन जानवर को भी हटवा दिये वहां से राजा ने दूसरे साल में उस पे और काम किया उसको और थोड़ा सा ऐसा बनाय गया कि वो जंगल ना लगे तीसरे साल में वहाँ पे एगरी कल्चर का काम चलाया गया चौत्य साल में वहाँ पे काफी सारी बिल्लिंग्स बनने लगी वहाँ पे कॉंप्लेक्स बनने लगे वहाँ पे लोगों ने घर बनाने शुरू कर दिये वहाँ पर रोड वगेड़ा बननी शिरू हो गए और काफी अत्थक बन गया था कि वहाँ पर जाकर रह सकते हैं 5-8 साल मैं पूरा का पूरा वहाँ पर लोगों का रहने का पूरा इंतिजाम भी कर दिया अपने 5 साल में ये सारा बिनाने के साथ मैं भी राजा अपनी सेविंग्स भी कर रहा था राजा बहुत कम पैसे खर्च करता था और काफी सारी सेविंग्स करता कि वो पैसे वो खर्च कर पाए अपनी उस जगह पर जो जगह वो पांस साल से त्यार कर रहा है उसके बाद में जैसे ही राजा के 5 साल bona ही बाए होते हैं वो अपने राजा के लोगों को बोलते हैं कि मैंने 5 साल कम्प्लीट होने वाले हैं मुझे अपने वहाँ जगा बेज दो जो अपने कांटरेट करा था कि कि मुझे पांस साल के बाद में आपे बिजा जाएगा तो उसके बाद में वहाँ की लोग बोलते हैं कि अभी आपके पांस साल कंप्लीट नहीं हुए है अभी दस दिन और बाकी है वो एडवांस में बोने लगे इतनी एक्साइट में दोने लगे कि मुझे वहाँ उस जिगर पड जाना है तो जैसे ही पांस साल पूरी तरह से कंप्लीट हो जाते है उस राजा को नए कपड़े पेनाये गए उस राजा को गुडबाय केने के लिए हाथ ही कोई बैटाया गया लेकिन वहाँ की लोगों ने देखा कि यह राजा तो आब भी हस रहा है हर बार ऐसा होता था कि जितनी बार राजा चेंज होता था था तब और तो यह बोलता है और यह लाजा आपने पूरी दुनिया रोए और आप रोती हो yılगी ठीक उसी तरह उस राजा ने ऐसा किया, उसने अपने जिन्दगी को ऐसी बना ली थी, कि वो हस्ता उस जगो पर जा रहा था, वो राजा बोलता है कि आपने देखा होगा कि जितने भी राजा आये है, वो राजा पांच साल में इतने खो जाता है, राज करने में, खो जाता है लक्सिरियस चीजे पहनने में इतने मज़े करने में कि वो भूल नी चाता है कि उनको 5 साल के बाद में ऐसी जगों पेज़ा जाएगा जहां पे उनको बनना पड़ेगा लेकिन मैंने 5 साल में अपनी उस जगों को भी ठीक किया मुझे ये पता था कि मुझे 5 साल की बाद में कहां पेज़ा जाएगा उसके लिए मैंने उस पे वर्क किया मेरे पास यही टाइम था काम करने के लिए मैं खोया नहीं मैं राजा जुरूर था लेकिन राजा बनने के बाद में मैं यह डिया पुल ला कि मैंने आने वाला वाला टाइम के सो वेगा, मैंने अपने फ्यूचर की प्लाणिंग की तो जब वो राचा जाता है, वो खुश होते ह lacks जाता है, अपने सारी सेविंग्स को लिए जाता है, जो सेविंग उसने करी थी राचा बने के बाद में जितने उसने पैसे क्लड़ करे थे, जितने उसने चीजे क्लड़ करे थी राचा बन जाने के बाद में उसने अपने सारे पैसे खर्ज भी ने किये उसने अपना फ्योचर समाला, उसने काम किया उसके उपर दोस्तो इस कानी से हमें क्या सिक्षा मिलती है आपको भी किवल कुछ ही टाइप मिलता है अपनी लाइफ को पूरी अच्छी बिनाने के लिए आप अगर मेरी यज की हो अगर आपकी एज आती है 16 से 24 के बीच में तो ये आपकी गोल्डन एज है इस एज में आपको जितना जोस मिलता है जितना आपको जज़बा मिलता है जितनी एकसाइटमेंट आपके अंदर भरी होती है उधरी आपकी दूसरी एज में नहीं होती है इस एज में आपको इतनी मैनत करनी है कि आपका फ्यूचर अच्छा हो क्योंकि अगर आप इस एज में मज़े करते हो इस एज में आप केवल इंजॉय करते हो एंटिटेर्मेंट में ही ध्यान देते हो तो हो सकता है कि बाकी राजाओं की तरह आपको भी ऐसी जंगल में जाना होगा बना दिया, एक पुरा अलग राज्य बना दिया क्या आप अपने जिंदगी का एक राज्य बना रहे हूँ या फिर आप अपने जिंदगी के जंगल को जंगली बना कर रहे हूं